एक थियरी क्वांटम फिजिक्स में आई है Double Entanglement, जिसको आइंस्टीन ने खारिज किया था, जो कहती है कि ऐसा हो सकता है कि यहाँ मान लीजिए ये एक पार्टिकल इस माइक का है। क्वांटम का मतलब सब एटॉमिक, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, उस लेवल की जो स्टडीज हैं। हो सकता है कि ये पार्टिकल एंटेंगल्ड हो किसी और गैलेक्सी के किसी पार्टिकल के साथ, और एंटेंगल का मतलब है कि अगर ये हल्का सा मूव करेगा तो वो ठीक उसी समय रिवर्स मूव करेगा।
जी।
आइंस्टीन का मानना था कि speed of light से तेज कुछ नहीं हो सकता, जो कि तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड होता है। इसमें क्या हो रहा है कि यहाँ कुछ मूवमेंट हुआ, वहाँ मूवमेंट हुआ, और इसके बीच का गैप पचास करोड़ लाइट ईयर भी हो सकता है, और तब भी दोनों एक साथ मूव कर रहे हैं। अगर ऐसा कनेक्शन है तो इसका मतलब है कि लाइट की स्पीड वाली बात खत्म हो गई,
मतलब लाइट से भी कुछ
या तो या तो ज़्यादा तेज़ है, या उसकी स्पीड हम सोच ही नहीं सकते कितनी तेज़ है।
हम्म।